हेलो फ्रेंड्स मैं अबिका आपका मेरे चैनल ताहोसब थिंक्स पे स्वागत करती हूँ आज हम बेवी बुटीज लेकर रहा हैं इसे हम सॉक्स भी कह सकते हैं यह अच्छे महिने से एक साल की बेवी को अराम से आ जाएगा इसकी हमने जो इसकी बुनाई शुरू की है यहां ना नौ घ Rhine Numbers 6 महीने से इन यह एंच्छे महिने के बेवी यह यद़ी आ पद्लें समेंसे भनाते हैं यह उसमें पचास पंदे डाले यारा कालिस अरे जैसे कि यहां जो हमने इसी बुनाई की है तो यहां जो हमने यहां से सुरू की और यहां तक हम जो बुनते वे हैं तो यहां दो रो कम बुने यह जो उल्टी की है दो रो इसे आप कम बुने और फिर यहां भी आप दो रो को कम बुने फिर यहां से बुनते वे हम यहां तक है और इसे भी आप कम बुन ले तो इस तरह से यह चोटा सॉक्स तयार हो जाएगा च्छे महने की बच्ची के लिए तयार हो जाएगा और हमने जो पचास पंदे डाले थे तो यहां आपने बीच में जो घर बंद किये हैं आप दो घर को कम बंद करें जैसे हमने 20 एक साथ बंद करें और इस तरह से आप बुनते चले जाएंगे तो यह चोटा सॉक्स भी बन जाएगा और बीच-बीच में हमने बिगनर्स को आने वाली छोटी मोटी कन फ्यूजन पृल को भी सॉल्ट किया है बताया है कि बिगनर्स ढहां पर करें कहां पर सकते हैं कहां उनें इसी और यह फिल्क्रीक गोलकिक करते हैं तो सरस्टी के जनाया तो और दोनों इसी तरीके से बंप ना जाये खास्थ तो की तरफ सलाई पे हमने 50 फंदे डाले हैं और हमने 9 रो उल्टी उल्टी बुन ली है एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ और यह एक नौ यानि यह पोर्शन हमने बना लिया है और अब हम यहां जो यह वाइट है इस वाइट लाइन को बनाने वाले हैं तो हमने एक वाइट धागा लेना है और उससे बुनना है आप अपने पसंद का कोई भी कलर इस्तिमाल कर सकते हैं कि इसे हम उल्टा बुनेंगे इसे हम डबल देके अभी बुन रहे हैं चार फंदे हम डबल से बुनेंगे ताकि यह पक्का हो जाए यहां हम गात नहीं लगा रहे हैं बलकि डबल से बुन लेंगे तो गात लगाने के जुरत नहीं होगी यह पक्का हो जाएगा अब हम बाकी फंदों को उल्टा-उल्टा बुन देंगे वाइट से यहां तक हम बुन देंगे यह सलाई कम्प्लीट होने को है यहां समने बुना है और यह कम्प्लीट होने वाली है अब हम फाइट की अगली सलाई पर है इसे हम सीधा बुनेंगे यहां से यहां तक सिधा उल्टा बुनना जाएगा वाइट से ही हम बुन रहे हैं वाइट की दूसरी सिलाई कमप्लीट होने को है यह जो हमने डवल से बुना था इसे हम एक ही मानेंगे और इसे इन दोनों को एक साथ लेके बुन रहे हैं अब हम ग्रीन बुनेंगे दो लाइन इसकी हो गई है अब ग्रीन की दो लाइन होगी तो अब हम ग्रीन धागा लगाएंगे अगर आप इगनर से तो मैं बता देती हूं यह जो ग्रीन है इसे हम इस पर ऐसे करेंगे आराम से इसे ज़्यादा खीच के ऐसे नहीं कर लेंगे बिल्कुल क्योंकि दो लाइन बीच में वाइट की बुनी गई है तो यह नीचे सूपर आएगा तो इस हिसाब से हम इसे थोड़ा खीचेंगे बिल्कुल इस तक नहीं खीचेंगे नहीं तो यहां स्रिंक हो जाएगा तो हमें यह देखना है कि यहां दो लाइन वाइट की है तो उस थोड़ा सा में धीला रखना है अभी हम ग्रीन से उल्टी लाइन बुन रहे हैं इसके बाद हम ग्रीन से सीधा बुनेंगे और फिर हम वाइट से दो उल्टा सीधा बुनेंगे फिर ग्रीन से उल्टा सीधा बुनेंगे फिर वाइट से उल्टा सीधा बुनेंगे फिर वाइट से उल्टा सीधा बुनेंग हमने यहां से यहां तक का portion बना लिया है दू दूचाद उच्छाय दूआर दू दस सलाई हमने सीधर इल्टी के बना लिया इस तरह से हमने बना लिया 10 सलाई हो गया है सिधर उल्टा का अब हम ग्रीन बुनेंगे अब वाइट का काम नहीं है इसे हम कटकर लेते हैं यहां हम गिरिन से बुनेंगे, चौदाव फंदे हमें इधर उल्टे बुनने हैं और बीच के बाकी फंदों को हमें बीच में जो बाकी 22 फंदे होंगे उसे हमें दो का एक करना है, अगर आपने 48 फंदे डाले अपने सलाई पे तो आपको बीच में बचेंगे 20 फंदे तो उस मेरे साइड में आप 14-14 फंदे ही रखेंगे तो यहां मेरे 50 फंदे हैं यहां भी हम 14-14 रखेंगे दोनों साइड और बीच की फंदे को हम दुका एक करेंगे कि पहले हम 14 फंदे बुन लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यार, 12, 13, 14, और बीच के 22 फंदों को हमें दो का एक करना है इस तरीके से यहां दो का एक हो गया अब इससे भी हम दो का एक कर लेते हैं इस तरह हम दो का एक कर रहे हैं और इधर इसे भी हम कर लेते हैं यहां हमारे इस सरह 22 के 11 फंदों हो गया बीच के और इधर रागएं एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यार, बार, तेरा, चौदर, इन्हें हम उल्टा बुन लेते हैं झाल अब हम अगली सलाई पे हैं तो हम यहां जो यह 14 फंद हैं इसे भी हम उल्टा बुन लेते हैं और जिन फंदों को हमने दो का एक किया है उन्हें हम बंद करेंगे पहले हम यहां यह 14 फंद हैं इसे हम बुन लेते हैं उल्टा उल्टा इधर के हमने 14 फंदों को बुन लिया है अब जिन फंदों को हमने दो का एक किया है उन्हें हम बंद करेंगे इस तरीके से हम बंद करते चले जाएंगे आप जिस तरीके से बंद करते हूं वैसे बंद करें एक एक करके हम इने बंद कर लेते हैं इसे हम बंद करते जा रहे हैं यहां तक बंद हो चुका है इस तरीके से भी बंद किया जाता है हमें यहां 14 फंदे रखने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदर और यह एक पंद्रह है अब बाकी फंदो को हम उल्टा उल्टा बून देंगे यहांच दो पार ख्यून देंगे कि इस सेड़ भी 14 फंदे हो गया इधर भी 14 फंदे हो गया पहले हम इस सेड़ वाले को थोड़ा सा भूनेंगे तो हमें यहां कितनी सलाइब नहीं है देख लेते हैं एक दो तीन चार कि यानि हम आप सलाई बुनेंगे तो यहां चार लाइन आएगी उल्टी की तो हम पहले आप सलाई बुन देते हैं उल्टा उल्टा सिर्फ हम इतना बुनेंगे इसे नहीं बुनेंगे घ्ल्टा उल्टा उल्टा उल्स करिद। अवां प्लुनेंगे बुनेगे पाल उल्टा हम आप सलाई आप एम आप से ख़ाहां इसे यह जड़ते हैं कि पड़ते हैं भी आप हम अढ़ते हुआ है यह एक सलाई हो गया अब हम इसे पलट लेते हैं और फिर हम इसे उल्टा बुनेंगे पहला हम उतार लेते हैं इस तरीके से हमें बुनते चले जाना है यहां हमने उल्टी-उल्टी की चार लाइने बुन ली है एक दो तीन और यह चार अब हम लेस बनाएंगे लेस बनाने के लिए हम फंदे बढ़ाएंगे और हम फंदे इस तरीके से बनाएंगे ऐसे आप दिर्षा कर लें धागा को उंगली में और इस तरह से खीचे एक देखिए पकरे इसे इसे डाल दे अंगली में धागा को अंगली में इस तरह लपेटे और सलाई डाल दे इस तरह खिसते जाएं यह घर चंता चला जाएगा यहां हमें 30 फंदे रखने हैं आपको जितनी लंबी लेश चाहिए उतनी जादे फंदे रखे यहां कम छोटी लेश चाहिए तो कम फंदे रखे यहां इस तरह हमने फंदे च्छान ली हैं अब हम इसे उल्टा-उल्टा बुनेंगे आराम से ध्यान से बुने नहीं तो इसके घर गिर जाएंगे अगर आपके इस तरह हो जाते हैं यह लंबा लंबा सा हो जाता है धागल लूज हो जाता है है जैसे हैं हमारा धागल लूज हो रहा है तो आपको जितने प् retard में अ कुछ कम रखे और इस तरीके से जाए अगर आपकर नहीं होता हो तो अच्छा हो आप इंगन्स हैं तो आपको मैं बता देती हूं ईसञें यह इतना लंबा सा इस तरह सलाई डाले दूसरी और इसे बुन ले मैंने 22 फंदे ही डाले हैं मुझे 30 रखना था यहां यह लूज हो जाता है तो इस तरह से घर बरता चला जाएगा यहां यह जादा लूज हो गया है तो मैं इस पर चड़ा लेती हूं घूमा के और दूसरी सलाई से से बुन लेती हूं इस तरीके से अगर आप बुन रही हैं और फंदे गिर जाएं तभी यहां इस तरह हो जाएगा तो आप इसी तरह सलाई घूमा के आप दूसरी सलाई से बुन ले तो एक घर बुना जाएगा इसी तरह उल्टा उल्टा बुनते चले जाएं जितने हमने छाने थे इसे हमने बुन लिया है उल्टा अब जो है हमारा घर जिसे हम बुनते चले आ रहे हैं इसे हम बुनेंगे इसे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे इसे हम इस तरह से पूड़े को तीन रो बुन लेंगे यहां से यहां तक हम तीन रो बुन लेंगे इधर वाले को हम नहीं बुन रहे हैं अगर आप चाहे तो एक तीसरा सलाई लगा सकते हैं इसे आप एक सलाई पढ़ाने दे बाकि एक इस सलाई से और एक नई सलाई लगा के आप इसे अलग-अलग भी बुन सकते हैं इसे हम बुन लेते हैं और दूसरी तब सभी जब हम उल्टा बुनेंगे तो यहां तक ही बुनेंगे अब देखिए मैंने इसे एक दो तीन रो तक बुन लिया है और अब मैं इधर से इधर जाओंगी मेरी बुना इधर से इधर की तरफ होगी और मैं इसे इधर से इधर बंद करते वे चले जाओंगी इधर से इधर बंद करते वे जाने से यह फायदा होगा कि धागा का जो छोड़ होगा बचेगा वह जो कट करेंगे वह इस तरफ रहेगा और यहां इस तरफ से यह दुनों की सिलाई होने वाली है तो वह छोड़ना इसके अंदर आजाएगा तो वह सिलाई के अंदर आजाए तो मैं इतना इस तरह से बुन रही हूं कि मैं जब इधर से इधर जाओं तो हमारा छोड धागा का इस तरह रहे तो मैं इतना बुन चुकी हूं अब मैं इधर जाने वाली हूं तो अब मैं इसे बंद करते हुए चले जाओंगी तो अब मैं इसे बंद करती हूं कि आपको जैसे आसान लगता हो आपको उस तरह से बंद करें कि इस तरह से एक एक करके यह बंद हो होता चला जाएगा यह देखिए कि बिग्नर्स के लिए मैं बता देती हूं यह दो तरीके से बंद होता है एक तो आपने अभी देखा यह मैं इस तरीके से बंद कर रही हूं और एक तरीका यह भी होता है बंद करने का कि एक फंदे को बुना और इसकी पीछे जो है इसे उसके उपर से गिरा दिया इसमें सलाई डाला धागे को हलके से पकड़ा हलके से हमने धागा को पकड़ा है हलका से खीचे रखा है और यहाँ फंदा इसके उपर गिर गिर गया यह एक फंदा इस तरह से बंद हो गया यहां हमने धागा पकड़ा हुआ है इस तरह से एक ही करके हम बंद करते चले जाएंगे यहां देखिए इसे बंद करते हुए हम यहां तक आ गये हैं इसे भी हम बंद कर लेते हैं कि यह पूरा बंद हो गया अब हम धागा को कट कर लेते हैं और इसे इसके अंदर डाल के कि इसे इसमें गांट लग जाएगी अब हम इसकी सिलाई कि सॉरी अब हम इसकी बुनाई करते हैं जैसे हमने इस तरफ किया है वैसे इसके इसके बाद इसलाई को बुनेंगे अब मैं इधर की बुनाई कर रही हूं तो मैं इसके एक पहले वाले स्टीच में सलाई डाल के पहले दागतों निकाल लेती हूं और यहां फंदा और यहां फंदा इन दोनों को मैं एक साथ बुनूंगी इससे यह होगा कि इसमें जोल नहीं आएगा नीसिंग आएगी अच्छी और इन दोनों को भी लेते वे बुन लेती हूं तो यह पक्का हो जाएगा इसके बाद मैं उल्टी उल्टी बुनाई करूंगी अब मैं यह दूसरी सलाई पर हूँ इससे में बुन रही हूँ यहां मैं विग्णर्स के लिए बता दे रही हूँ यहां जो हमने 3 फंदे को डबल-डबल भागे से बुना था इससे में एक ही मौनूंगी यह एक ही है से इन दोनों में एक साथ सलाइड डालके इसे बून लुगे अब बूनते जाना है जैसे हcolor हम ने बुनना गें ने यहां हम्ने assured फिर हमने लैस के फंदे डाले थे उतनी हिस्तलाई बुन के फिर यह हम लैस के फंदे डाल के और इस तरीके से हम बुनेंगे और हम जब हम less के फंदे डालेंगे तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि हम इस तरफ फंदे डालेंगे, अगर अब इस तरफ डाल देंगे तो वो फंदे इस तरफ बुने चले जाएंगे और इसकी डारेक्शन गलत हो जाएगी, एक फंदे इस तरफ आएंगे, अब मैं इसके फंदे बढ़ाऊंगी, अब मैं बुनते वे इस तरफ जा रही हूँ, तभी मैं इसके फंदे बढ़ाऊंगी, अगर मेरी बुनाई इधर से, इधर से इधर की और होती, तब मैं फंदे नहीं बढ़ाती, तब ये फंदे लेस इस तरफ होते, लेकिन अब हमारी बुनाई इधर से मैं इसमें बनाऊँगी यह से बुन लेने के बाद यह मैं Heat legg के फंद मंद आलूएंगे हमने यहँ लैज भी बना लिया हैं अभी depth करेंगे धागे को ठोल लंबा करके करेंगे कि कीशी से हम चिलाई करने वाले हैं अब हम इसमें नीडल टाल लेंगे हमने डिया है इसे हम फिक्स कर लेते हैं यह दिखिया मनें ऐसे ड़ाल है यह जो है यह लास्ट वालास्टेश है हमाँ नीडल तो आल के से शिक्स कर लेते हैं अब हम िसकी सिलाई करेंगे इसकी सिलाई हम इस तरह से करेंगे यहांने लिए कि यहां से ड़ी करतेुए हम यहां तक आाइगे यहां तक हम दो चलाई कर ना है यहां पर हम अच्छी तरह से दोबार कर लेते हैं या मजबूत हो जाए कर दो आठी है गोला है मैं अखाने गोला है कि अच्छी थे कर लेकाशी मैं अच्छी थे लिए कर दो आठी काम कर वे था नए किया आपया बे काम हो वेगा इस तरह से मैं सिलाई कर लेती हूँ, सिलाई करते वे मैं यहां तक सिलाई करके आती हूँ, इसके बाद मैं बताऊंगी कि यहां पे हमें किस तरह सिलाई करनी है, हमने इसके सिलाई यहां से यहां तक कर ली है, अब हम इस पॉइंट पे आये हैं, यहां सामने का पोर्चन होगा, आगे का होगा, यहां इसे हमें गोल करना है, तो हम इसे इस तरह से सीएंगे, इस पोर्चन को हमें गोल करना है, यहां तक हमने सी लिया है, कि यहां तक हमने यहां से यहां तक हमने सी लिया है अब हम इसमें ऐसे से नीडल डालके इसे खीच लेंगे अच्छी तरह से अब हम इसे पक्का कर लिते हैं ऐसे प्राइब इसकी सिलाई हो गई एक्ष्ट्र धागे को हटा लेते हैं जहां जहां एक्ष्ट्रा धागा है इसे काटके हटा लेते हैं अब हम इससे पलटते हैं इस तरह हमारा यह सॉक्स तैयार हो गया आपको यह वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो जरूर लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे तिल देन बाई